इसे बुराई दूर करने की बात पर याद आया कि आज करन कुंद्रा जेलर बनकर घर के अंदर आये थे और बाड आस जेल के अत्याचारी जेलर के तौर पर उने F-word का इस्तेमाल का कि I don't care, just get lost जो उनकी बात नहीं सुने का बड़ी इज़त से बात करते हैं अगर कैदी उनको जेलर होने के ओहदे को चैलेंज करते हैं सारे कैदी मैं देखती हूं कि कहीं बिग बॉस भी ऐसा होता है कि जो गेस्ट आते सल्वान के अलावा उनको भी कैदी थोड़ा जादा इंपोर्टन्स नहीं देते आज बराबर से उन्होंने चपके छुड़ा है और करन कुंद्रा के घर में आने से पूरा खेल बदल जाता है तो बहुत मज़ेदार अक्शन करन कुंद्रा ने लिए हैं उस बारे बात करेंगे और बहुत सी और बाते घर में हुई है लोग की personality का हिस्सा सामने आ रहा है आज पायल और केवी में बड़ी लड़ाई हुई उस लड़ाई को मैंने कल live में भी देखा था और आज episode में भी देखा तो मेरा revision हुआ है तो बैस बारे में बड़े अक्शे से बात कर पाऊंगे तो हुआ यह कि जब बात्सुम साफ करने का की बात आने लगी हमें बात्सुम साफ करने जाना है और उसमें जो है वार्डन सुन नहीं रहे थे और तब केवी सामने आ करके मुस्कुरा रहा था जब पायल यह कह थी तो पायल ने वहां से बात शुरू की कि हमें आपनी शुरू हुआ कि जब स्त्रीद्वेशी पुरुष देशी शब्द शुरू हुआ कि स्त्रीद्वेशी कहा आता है जब आपके एक शंगता नहीं है इसलिए वो इस तरह की बाते करते कि सब बाते शुरू हुए नॉर्मल तरह से बात हुई फिर केवी ने उसमें कहा कि केवी कह कर दो कई यह पर को सद नहीं होता है। बाहर कोई ने जाता है। गारा है क्लारा और शप्लाएं के लिगा जो कि और झालता है। summer are this को यह जो है misogynist है तो लड़का क्या कहा हिगा कि भाया यह भी लड़कों को बिल्कुल इज़त नहीं थे एक्वालिटी से ठीट नहीं करती लड़कों को दबाती है इसको दबने वाले जो सके समय कमजोर पढ़ जाएं ऐसे लोग उसे पसंद है और उस सेंस में उसने कहा कि जोरुगा गुलाम उसे चाहिए अब जोरुगा गुलाम उसने कहा तो उसने कहा जोरुगा गुलाम मुझे जोरुगा गुलाम नहीं चाहिए और केवी ने कहा डॉमिनेट करना चाहती है इसे डॉमिनेट वह बात तो हमें बिल्कुल मान क्लियर कट है पा फैन झायर डिरेक्टली डॉमिनेट कर जाती है, उम्की परसनालिटी डॉमिनेट है तो उस पर उने कहा कि संग्राम जो रूगा गुलाम नहीं है पर संग्राम बीच में पर क्यों आ गया अगर हम गेम के केवी के नजरे से कहें किसी यहां पर लिया है, कि Saengraam उनके partner है, 12 साल से relationship- wander 매ँ बाँ आची जानती हूँ, Saengraam कुह बाँ ची जानती हूँ. तो, उनका नाम यहां पर लिया नहीं गया? kayWi ने Saengraam का नाम बिलकुथ भी नहीं लिया, खुद पायल ने संग्राम का नाम लिया और उसकी बाद के भी बहुत स्मार्ट है, he made it a point कि देखो संग्राम भाई, I'm sorry, आप देखो क्या करना है, मैंने ये नाम नहीं लिया क्योंकि पायल ना पर कहा कि इसे अपने से कमजोर लड़कियां चाहिए, जो इसके इश्क में गिरफ्तार हो जाए, इससे आशकी करे, या फिर गर्ल्स का हैरम चाहिए, बहुत हार्श वर्ट उन्होंने यूज़ कि है, हैरम गर्ल्स ये दुदिन रात इनकी इसकी बात सुनत अब दूसरी बात, करन ने जो कहा, जोरू का गुलाम चाहिए, उसमें पायल ने जिस तरह जस्टिफाई कि वो उनके एक ट्रिगर वर्ड है, क्योंकि बारा साल से वो लोग एक रिष्टे में है, मगर वो लोग उनके इंगेजमेंट हो गए है, मगर उस लेवल पर वो नही की है, उसे ऐसे नहीं करना चाहिए, तुझे जोरू का गुलाम तो नहीं बन सकता, तो शायद ये एक मुद्दा जो है, वो उनके रिष्टे में पायल एक अर्बन बैग्राउंड से है, मौडन बैग्राउंड से है, शायद उनकी पैरेंट्स और उनकी फामिली की अब्रिं किसकी थी, क्या केवी ने संग्राम के नजरी से यहाँ पर एक बार भी ये शब्द इस्तेमाल किया, जोरूआ गुलाम, या फिर पायल ने उड़ता तीर पकड़ लिया, सवाल ये है, पर भीया, शो तो उड़ता तीर पकड़ने का ही है, पायल आजकल, देखने ही लोग बह कि एक मन का, दिल का जो दर्ग का, बार-बार मेरे भी दिमाग में बहुत बास हमारा है कि दोनों इतने साल से एक रिष्टे में हैं, और ठीक है, आजकल लियार, लिव-in relationship forever last करती है, हमारे देशे भले इतनी सामने ना आती हो, पर बहुत सारे country से forever relationship भी live-in हो सकता है, शाद institution को मानती है, कि वो उनका एक vulnerable point है, जहां वो शादी करना चाहती है, लेकिन संग्राम के तरफ से कोई issues आते हैं, जो लोग दोस्त उन्हें बोलते हैं, और वो बात लेकर के जो उन्हें बहुत बढ़ा लगा, हाला कि यह अंदर आए लोग, और उसके बाद यह सब रोना-ध शुरुआ, पूनम के सामने, अरे, क्या ना मैं, बभीता जी के सामने, बहुत लोग के सामने, शुम ने का रहे बहार ड्रामा चालो, के भी ने का रहे चलो चलते हैं, सब बहार आए, मुनवा ने बहुत important बात की, मुनवा ने कल भी बात कही थी, एकदम जबर्दस sentence आज भ सब्सक्त कहते हो, तो वह डरोगेटरी होता है, तो क्या लड़की के लिए कहना डरोगेटरी नहीं होता, मैं मानती हूँ कि हमारे समाज में, हम बैग्ग्राउंड से आते हैं, 150-200-300 साल की सब्वेता लेकर के जहां ओरतों को दबाया गया है, लिके अगर सेम टाइम, बिलक करती है, ये चीज़े हमारे देश में एक्जिस्ट करती है, तो इन शब्दों का इस्तेमाल के जाना, मतलब भले कितने भी एक्वैलिटी की बात करें, कुछ बाते लड़कियों को लग जाती है, कुछ बाते लड़कों को नहीं लगती, भले हम कितने भी अर्बन करते हैं, वो भी एक बड़ा शब्द है, अब मिसोजनिस्ट एक थपा लगाते हो, वो थपा उस पर आगे लग जाता है, बुली, बुली शब्द का स्ट्यांप लगाए, कि बुली करता है, उस पर करनने, केवी ने काच बहुत बड़ा खुलासा किया, कि उसकी अपनी बेह इन ने उससे बुली किया है, तो ये तो खेर मतलब बहुत दिखो, ये तो हम सब जितने भी बड़े भाइबहनों को बुली करते हैं, पिटाई करते हैं, डॉमिनेट करते हैं, सब कुछ करते हैं, वो अपमों किस लिमिट में कहा तक करते हैं, ये हर एक में अलग-अलग depend कर लेकिन करते हैं, तो उन्होंने आज कहा कि वो जिंदगी में बुली के शकार हुए हैं, उनकी एक दो लाइन्स जो का लाइफ फीड में थी आज कार्ड दी गई, मैं बताऊंगे आपको, तो उन्होंने कहा कि उनकी बेहन उनको डॉमिनेट करती थी, उसकी वैसे कितनी चीजे उनको नहीं मिलती थी, जो उनकी बेहन को मिलती थी, स्कूल में उनको डॉमिनेट किया था, और वो कहते हैं, मैं चिकना था, मेरे बाल सिल्की थे, इसने लोग मुझे बहुत बुली करती थी, स्कूल में, ये लाइन आज की एपिसोड में से कार्ड गिर दी गई, उन्होंन तो उन्होंने भी बड़ी बात बोली, केवी बहुत जादा स्मार्ट है, there's no doubt, केवी महाशातिर है, महा स्मार्ट है, बड़े गेमर है, लीडर है, I'm sure कि अगर केवी धंग से खेले तो ये शोवत जीच सकते हैं, और अपने माथे पर लगा वो एक स्टान, केवी विनर नही केवी बन सकता, वो उसे मिटा सकते हैं, केवी में वो capability है, क्षमता है, और मुझे रखता है, केवी शायद ये शोवत जीच सकते हैं, हला कि बहुत तगड़ा competition है, मुनवर है, पायल है, बहुत से लोग है, मुझे तो रखता है, साईशा भी आ, हला कि साईशा आज कर धस र के कौन, जबकि, क्रम कुंड़ा और ली एक ल साल से जानते है, उहने र olmas, कारम कुंदरा ने तब saara सा कुईकर और तो आज उन्हे का बहुत मज़ा आएगा बहुत मज़ा झाली आए उन समय क chilli neatlyं तो यह कही ने कही करन कुंद्रा ने जाए बहुत से यहां निष्टा को जबाँ चैंज होगा, जी तो तो गुड़ी गुड़ी बन रहा है, तो यह भी याद रहा है, तो चुछ प्रमा भाहर गया था था, जो यह अदे हैं, तो जागो अधिया तो बाहर गया था, बुझे पुरानी बात यह आदा गई ऐसा वैसा, और हलाकि यह देख भी ने पाया और खली बली खली बली हो जाए अली का खली बली ना हो इसलिए करन ने आज उसको चार्ज अप किया है और अली जब बिग बॉस में आया था अली बहुत चार्ज अप था उसके आते ही ठाड़ा धुडूम ये वो मतलब सब लोग उसकी बात सुनते बाहर चल रहा है वो चल अप उसने किया था तो कहीं न कहीं करम कुंद्रा ने उसको चार्ज किया है उन्हों निशा से कहा कि तारीफ की निशारी तुम लोग ने जैसे बात्रूम तुमने वो किया यह इतने बड़े अच्छा एक पहले मुझे लग रहा था कि जब ये टास्क है क बाथ्रूम जो ब्ल्यू टीम को मिला है उसको सम्हाल कर रखना ठीक है तो या और इंज टीम को मौका तो मिलना चाहिए कि वो उस बाथ्रूम को यूज करें ताकि उनको भी पनिश्मेंट मिले ब्ल्यू टीम बालों को मगब दराजा खोलीने थे बाद में जब निशा ने clear-cut कहा कि मुझे बात्रूम धोना है पायल बहुत बार बोल चुकी थी पायल और पूनम को माइक भी चेंज करवा दिया जो पायल ने चुराया था माइक भी चेंज करवा दिया लेकिन जब निशा ने कहा तो कि मुझे बात्रूम धोना है मेरी ड्यूटी है मैं चाहता हूं मैं च करन कुंद्रा ने निशा की तारीफ की तो उसने का हम यह करना था था या I am very happy और इसलिए खुश हूँ क्योंकि कहीं न कहीं हमें यह लोग चिड़ाते थे बुली करते थे मुझे रिवेंज लेने का मुझा मिला और इसलिए मुझे मजा आया और तब करन कुंद्रा ने कहा य तो क्वाइल को के मत बयठो करन ने यह उसको भी कहीं नंहीं कहा का यह KV की भी तारीष की तो करन ने आज गेम केड़ांए वैसНे करन को बार में बात करऊंगी जो हुआ है लेकिन करन की पोरन के बार में adequate क करने कुंद्रा ने केवी की फैमिली केवी को जोलगर ने बुलाया और जोलगर में उसे कहा किसी एक को निकाल दो उसे पायल का नाम लिया तो कोया पायल नहीं चलेगी वो लेडी चार्चीट में है तो अली जो नहीं है उसमें से नाम नहीं है तो अली सिधात शिवम तो उसने अली का नाम लिया उसने का, कुरुंद्रा ने का, सेफपत खेलो, और फाइनली, सिधार्थ का नाम लिया, क्योंकि तब उसकी फैमली की बच्चों, मना कर रहा था कि मैं यह नहीं करूंगा, नहीं निकालूंगा, तो उसकी फैमली की बच्चों की आवाज, बच्चों की तस्वीर दिखाई कि यह बहुत हाशता सिधार पहले बहुत नाराज हुए, मगर खेल बाद में उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया, तो यह पोर्शन कल के लाइब में दिखा जाएगा, और आज वैसे, के मनावर को कहा कि अत्यचारी खेल में आप मत चलो, मगर वो उसे का नहीं, मैं अत्यच खराब होगी, ज़दा कुछ कर नी पा रहा है, तो जल्दी ठीक होने चे पतानी क्या टीप्मेंट कराने हैं यह लोग, तो टास्क जो था ब्लिपंच वाला, उसमें एक तरफ ब्लिव टीम थी, एक तरफ और बहुत अच्छा था, इंट्रेस्टिं टास्ट था, बहुत नय जो हो फुस हो गया, सेकंड वाले चांस में जहां पर फर्स वाले में दो लोग गिर गए हो तो अपनी गलती की वैसे गिरे, क्योंकि पायल कुछ और कर रहे थी, पायल के आंग पर पंच लगा, वो गिरी, सिधात उसको सपोर्ट कर था, वो गिरा, तो सेकंड राउंड में बहिए कोई गिरा ही नहीं, तो इनको अपना गेम ही चेंज करना पड़ा, और हात में उनकी जो गेम में नहीं था, वो बलून रखेते होली मनाने के लिए, और वो लोग जो गिर पड़े तो उसके निचे बलून आये, तकलीफ ना हो उसके लिए, मगर उन्होंने वो बलू इसके अलावा गर मैं बात करूँ तो पूनम भी सुनती है और कौनम की टीम में सब लोग उसकी बातें सुनते हैं शांती से जो भी वो कह रहा है शिवम भी सुनता है शिवम कभी आर्गुमेंट नहीं करता टास्क में कि नहीं मैं ये नहीं मैं ये करूँगा मैं वो नहीं मैं वो करूँगा वो लोग सब लोग task के वक्त अपना importance दिखाने के बजाए task जीतने पे focus करते हैं जबकि orange team में मैं पहले भी कहा हूँ कि लड़किया है तो task जीतने ठीक है मेरा point of view मैं जो बोल रही हूँ वो सही है कुछ नहीं कर सकते लड़के लड़कियों में फर्क होता है लड़किया they wants to prove their point always experience से बोल रही हूँ मुझे अपना point prove करने मज़ा आता है तो वो हम कुछ नहीं कर सकते उसका तो वो लोग वो point prove करती पर game में उनको कहीं न कहीं इस point पर पहुंचना होगा जहां वो सब लोग जब कोई बंदा एक leader बता रहा है बाकी लोग contradict ना करें अगर कोई point सही है वो बताए तो leader भी उसको accept करें जैसा कि orange team वाले करते हैं blue team वाले sorry blue team वाले करते हैं orange team वाले नहीं कर पा रहें आज साईशा चुकी game के बाहर थी वैसे साईशा के घुटने में चोट लगे थी आखले maneuver के साथ में cheerleader का बनने के लिए बैटी थी हाँ साईशा good खुब होली मना रही हो तो maneuver के साथ में anyways मजा का पाट लेकिन साईशा ने observe किया और observe करके उसे सब को पता है पायल ने का कि चुड़ो बात कर लेते हैं इसके पहले कि सब के मन में बात रहे हम बोल के निकाल दें क्यूंकि इसी पर बड़ी बात पिछले हफते अत्याचारी अरीना वाले टास्क के दोरान साईशा को बहुत गुस्सा आया था कि किसी ने उसको cheer up नहीं किया सब ने उसकी कमी निकाली इसके पहसीन निकल गए थे तो आज आज पायल ने का let's speak it out और तब साईशा ने बताया वो लोग synchronization में थे वो लोग ध्यान रख रहे थे वो synchronize में एकदम बराबर balance रहे थे हमारे यह सब जुंड में थे तो इसलिए कुछ points ऐसे हैं जो आने वाले दिनों में मुझे लगता है orange team वाले अपने आप में सुधा रहेंगे अंजली यहां पर आगए एक अंजली का problem खा अंजली तरह सिंक्रोनाइज नहीं होती थी बविता भी जल्दी सुनती नहीं है उनको लगता है कि गेम उनका पोटे है मगर यहां पर गेम थोड़ा अलग फूरती आज तिसे आज उन्होंने घुटना लगाया तो वो आउट ह उन्होंने घुटना लगाया सिधार्थ ने बलून छोड़कर के बलून को हाथ लगाया और रावत हो गए और पहले तो अपर लिए पायल को संभाला पायल की इंजली उनके सिधार्थ भी आ गए तो कहीं न कहीं बविता को गेम समझना होगा लैंग्विज की भी problem आ रही ह यह लोग बार बार कहता है नी से मत करो, नी से मत करो, अब देखो नी है सब को समझ में आयोगा, ऐसा नहीं है, लेकिन क्या है कही न कहीं न कहीं, पायल ने अड्रिस भी किया, कि हम हिंदी इंगलिश की प्रॉब्म को सॉल्व करते हैं, तो बभीता जी को थोड़ा, वैसे ने पायल का साथ दिया, कि हम लोग दोस्त हैं, और किसी के बोलने से कुछ फरक नहीं पड़ेगा, तो अच्छे से उसने किया, तो मुझे रखते आने अल दिनों में, टीम औरेंज में थोड़े सुधार आएंगे, और वो लोग भी जो है, अपने कहीं ने कहीं पॉइंस, करेंगे, वैसे, कि सिधार की बार-बर क्या प्रम्ट में है, बार-बार लोग उसे पकड़ते हैं, कि वो लेडी बातरूम में, अब लेडी बातरूम है या नहीं, यहों आपस में रिसाइट किया है, जाता है, अब वो पी बराबर से नहीं करता है, बातरूम के छिटके यह वहां रहते हैं, सधात, that is a very bad manners, it's a very bad manners, really a bad manners, जो हमेशा अगर आप कहीं कोई bathroom use कर रहे हो, जो लड़कियां भी use कर रहे हैं, तो उसके एक अलग etiquettes होते हैं, manners होते हैं, जो basic है, basic है, वो आपको सीखने चाहिए, अगर नहीं सीखें, तो आपको सीखने चाहिए, that is really bad, तो essay में, देखते हैं, मैं आप लोगे कुछ comments लेती हूँ, फिर देखती हूँ, कुछ points चूटे तो नहीं है, और हम accordingly बात करेंगे फिर, अश्मिनी कहती है, आपका review बहुत बढ़िया, thank you Ashmini, thank you so much darling, Shivanaj बाच्परी केता है, Sidharth को लोग आउट नहीं करना चाहिए था, Shivan को कर देते, Shivanaj अग्री, Sidharth को नहीं, Shivan को भी करना चाहिए, Sidharth शिवम दोनों को, मगर यह खेल ही ऐसा है, यह भी कहा गया, कि आगे क्या होगा, आपको पता नहीं है, पर आम शूर सद्धार्त को इन लोको वाइल कार के तौर पर लाना चाहिए, इस नौट फेर, वो स्टॉंग लड़का है खेला ची उसे, पिछली बार जे वो स्वामी ओम गया सामने पहले हथे में था, उसके बाद दो हथे में उसके बहुत अच्छा खेल खेला है तो उसको मिलना चाहिए, आज का लाइव बहुत हार्ट टचिंग था, सद्धार्त ने दिल जीत लिया, शिवानश कह रहा है, सद्धार्त ने दिल जीत लिया, जिस तरह से उसने बाद में केवी के निकलने कहा, उसने तारीफ की और कहा, कि मेरे पापा का नाम भी मनोश कुमार है, आ आपको पापा कहके बुलाया, आप उनने उनको देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, और इट इस और वर्थ में भले निकल गया, मगर आप अपने बच्चों से मिल पाए, मुनवर शो चला रहा है, शाय की जुनायत करें, डेफिनली वो शो चला रहा है, अच्छा खे तूड गया था, राइट राइट, वो काफी तूड गया था, निकलवा भी जया करने काफी तरह, बहुत थोड़ा वज़ा था, इसलिए बलून हाथ में रखवाया, ताकि एक अलग एक्शन हो, केके ने मस्त बनाया केवी को, मेकर्स को, सिड को निकालना था, केके ने मस्त केवी को बोला कि, वो सिड को निकाला, केके अऐसे जयर्रॉक कर रहा है, संजना कह रही है, राइट संजना, अब इस पर तूछ मैं क्या ही कमें क्रुएं कि वो निकालना चाहता था, निश्या मुझे लगता है, की ऑर अफ्छा कर सकती है और ये निश्या बहुत अच्छा कर सकती है वो निशा के पूरे चांस ने आने के अगर थोड़ा भी ठीक से कहलती आगे आ सकती है तपस्य करिए तुम इतना उसको की वो तेरे उपर हाथ उठाया और वो शो से बाहर हो जाए वो है शिवम बहुत गंदा गेम खेला मुन्ना ने हाँ उसने आज सद्धात के साम बहुत भडग गया बहुत ज्यादा हूँ और नों को पींछ गड़ा कनिश कहरे माम जस्ट वन वीक फो आरार रिकॉर्ड स्टूटेंगे और शॉर रिव्यू करना मैं लेक मत हो जाना उसी दिन देखना कनिश काई प्रॉमिस आम सो सॉरी कि आपको यह कहना पड़ रहा है क अगरे लेट आए होप में डेट्स चेक कर लेकिंगे 21 को आप रिलीज होड़ी रहा है वाइस एक स्केंट फ्राइडे को रिलीज होड़ी ना अगरे तो फ्राइडे है पच्छीस को पक्का देखूंगी हाँ आप इतने दिन बाद आए आर यू के रिशी कल ही में लाई बाद मैनर्स कट्टी हाँ पी होली संजय है और कुछ कॉमें चूड़ गए मेरे पूरे कॉमें इसको नहीं दिखा रहे हैं मुझे ओके क्यों ऐसे और क्यों ऐसे हो रहा है एक सेकिंड छोड़ो आप अच्छा बोलते हो थांक यू सो मच शैक जुनेट थांक यू सो मच अचा आया थोड़ा आया आया बीचे कोमेंट्स आये आज आज आप लोगों आप लोगों गेम में जो केविय और पायल की फाइट थी इसमें आपको कौन सही और कौन गलत लगा मैं जाना चाहती हूँ केवियो जो पायल की फाइट थी इसमें से कौन गेम जाता खेलता हो लगा अली का अन्या आतार देखने मिलेगा निश्या और पायल ने बादशा खेलके सामझाल टीम को भी पनिश्मंट का हगदार कर दिया वैसे आज शिवम का वो सोलो भी मस था ज आम शूर काफे सारे बातें हम दिसकस कर ली है और फिर हम लोग मुलाकात करेंगे कल आप लोग होली अच्छे से खेले सेफ रहे हैं हामफुल कलर मत लगाईए दो साल बाद होली खेल रहे हैं अगर आप टॉक्सिक होली खेलके तो थोड़ा संभाल कर खेलिए बाई गुड